नमस्कार, स्वागत करता हूँ एक और फ्रेश वीडियो में। रफ्तार के आज के वीडियो में हम बात करेंगे निखिल शर्मा यानी कि मुंबई का निखिल के बाइक एंड कार कलेक्शन के बारे में। आप इनको अच्छे से जानते होंगे। इनके यूट्यूब चैनल की अगर हम बात करें तो 3.76 मिलियन सब्सक्राइबर है और अगर हम इंस्टाग्राम की बात करें 1.3 मिलियन फॉलोअर्स इनके इंस्टाग्राम पे हैं और काफ़ी ज़्यादा नामी हस्ती हैं ये। सर ने यूट्यूब में अपना career as a motor vlogger शुरू किया था, बाद में ट्रैवलिंग व्लॉग्स भी बनाते थे और अभी ये लाइफस्टाइल व्लॉगिंग करते हैं। रोज़ सुबह साढ़े नौ बजे आपको इनकी वीडियो दिख जाएगी शार्प। और अगर हम बात करें दोस्तों इनके बाइक एंड कार कलेक्शन के बारे में तो एक से बढ़ के एक बाइक और कार इन्होंने रखा है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और कॉस्टिंग के भी बारे में बताऊंगा। अगर इनकी पहली गाड़ी की बात करें तो वो है दोस्तों Triumph Tiger X C A, top of the line है ये एडवेंचर टूरर कैटेगरी की अगर हम बात करें तो ट्रैम के तरफ से। इंजन की बात करें तो 800 सीसी का इंजन मिल जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 95 bhp at 9300 RPM पे। वेट की बात करें तो गाड़ी का वेट है 208 केजी। माइलेज की बात करें तो वही 15 से लेकर 18 तक की ये माइलेज निकाल देती है। और ये सर की पहली गाड़ी थी एडवेंचर टूरर मोटरसाइकिल की अगर हम बात करें, और ये थी सेकेंड हैंड। सर के दिल के काफ़ी ज़्यादा करीब है ये ट्रैम टाइगर, इसलिए सर आज भी अपने गराज में इसको जगह दिए हुए हैं। टूरिंग मोटरसाइकिल है तो सर काफ़ी ज़्यादा टूर किए हैं इस गाड़ी पे और इनका एक फेमस डायलॉग भी है, टाइगर टाइगर है। और सही में ये बात सही है, टाइगर टाइगर, इसीलिए लोगों की पहली चॉइस होती है ट्रैम्प टाइगर। अगर हम बात करें सर की दूसरी बाइक के बारे में तो वो भी एकदम टॉप ऑफ द लाइन है, B M W R twelve fifty G S adventure. जी हाँ दोस्तों, अगर हम प्राइस की बात करें तो twenty two lakh thirty five thousand की आपको एक शोरूम मिल जाती है और उसके बाद आर टी ओ इंश्योरेंस के बाद ये लगभग आपको सत्ताईस लाख पड़ जाएगी ऑन रोड बैंगलोर की अगर हम बात करें। और एक्सेसरीज सर ने इसमें इतना लगाया हुआ है, कम से कम दस लाख का तो सर ने इसमें एक्सेसरीज़ लगा चुके हैं और अभी भी इनकी एक्सेसरीज़ की जो डिमांड है वो ख़त्म नहीं हुई है। अपने बाइक के लिए ये होता हमेशा कुछ ना कुछ ऑर्डर करते रहते हैं। हालांकि इस गाड़ी को लेके वो ज़्यादा तो घूम नहीं पाए, यानी ज़्यादा तो टूर नहीं कर पाए हैं, फिर भी अगर हम बात करें इस गाड़ी की तो काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी है इसके अंदर और काफ़ी ज़्यादा फेमस गाड़ी है ये बी एम डब्ल्यू के तरफ से और टॉप ऑफ द लाइन है एडवेंचर टूरर कैटेगरी में, जैसे मैंने आपको बताया। सर के मम्मी ने ये बाइक सर को गिफ्ट किया था। अगर हम इंजन की बात करें one thousand two hundred and fifty four C C का आपको इंजन मिल जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है one thirty six B H P की। अगर हम माइलेज की बात करें तो फोर्टीन क्या ये माइलेज निकालती है हाईवे पे। अगर हम कर्व वेट गाड़ी के वज़न की बात करें तो टू सिक्सटी एट के जी का है दोस्तों गाड़ी का वज़न, जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी है। सर के गराज की शोभा बढ़ाती है बी एम डब्ल्यू की एडवेंचर टूरर मोटरसाइकिल। अगर हम सर के तीसरे व्हीकल की बात करें तो वो है दोस्तों ऑडी, यानी कि एक कार है वो Audi Q seven sir own करते हैं यहाँ पर। अगर हम बात करें तो ये लगभग आठ महीने पहले ये गाड़ी ली थी उन्होंने और ये भी गाड़ी सर ने सेकेंड हैंड ली थी। अगर हम प्राइस की बात करें तो ऑडी की प्राइस आपको मिल जाती है सेवेंटी लाख से लेके eighty one lakh ex showroom ही आपको मिल जाती है। अगर हम बात करें तो ये सर की डेली ड्रिवन कार नहीं है, ये सिर्फ हाईवे ड्रिवन कार है। सर इसको हमेशा लॉन्ग ट्रिप पे लेके जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करते हैं ये।
अपने वीडियो के थ्रू सर हमेशा बताते हैं Audi Q seven is a comfortable car. और अगर हम बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा मॉडिफाई करते हैं अपनी गाड़ी को और मॉडिफाई करते रहते हैं। हाल ही में इन्होंने अलॉय व्हील्स भी चेंज किया और थोड़ा सा रैप भी किया है, जिससे थोड़ी सी अलग दिखती है, जैसा कि आप देख सकते हो इस फोटोग्राफ में। अगर सर की दूसरी कार की बात करें वो है sub compact S U V Hyundai Venue. अगर हम प्राइस की बात करें six point nine two lakh से लेकर ट्वेल्व लैक्स के बीच में ये आपको मिल जाती है। फाइव सीटर ये गाड़ी है। अगर हम इसकी बात करें दोस्तों तो ये गाड़ी सर ने अपने मम्मी के लिए ली थी। टॉप ऑफ द लाइन है, एस एक्स ऑप्शनल। और ये गाड़ी सर की डेली ड्रिवन कार है। आप इनको मुंबई में ये गाड़ी चलाते हुए अक्सर ही दिखे होंगे और काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशन ये करते रहते हैं अपने Hyundai Venue के साथ। सब कॉम्पैक्ट एस यू की अगर हम बात करें तो आपको मैंने पहले भी बताया अपने वीडियो में कि Hyundai known for their interior, तो इसका इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आता है और अच्छी खासी ये सेल होती है हमारे देश इंडिया में। अगर हम टू व्हीलर की बात करें तो सर के पास एक और टू व्हीलर है, वो है scooty Suzuki Access one twenty five। हालांकि शादी के बाद सर इसको काफ़ी ज़्यादा कम चलाते हैं और वीडियो में तो सर इसे दिखाते भी नहीं है। अगर हम बात करें इस गाड़ी के प्राइस के बारे में तो ये गाड़ी आपको मिल जाती है दोस्तों एक्स शोरूम 73,000 से लेके 82,000 के बीच में पड़ जाता है। और माइलेज की बात करें तो 50 के एम पी एल पर लीटर की ये माइलेज देती है। इंजन की बात करें वन टू फोर सी सी का आपको इसमें इंजन मिल जाता है। और अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो आप सुजुकी एक्सेस 125 ले सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। अच्छा खासा आपको यहाँ पर नी रूम भी मिल जाता है ताकि आपके जो आपके पैर हैं वो आगे वाले बॉडी से टच ना हो। अगर हम बात करें सर ने हाल ही में ही एक इलेक्ट्रिक साइकिल भी खरीदी है, आप वो देख सकते हैं उसकी फ़ोटो, हालांकि मुझे नाम नहीं पता है वो कौन सी है। साइकिल का क्या नाम है आपको अगर पता है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। सर के पास दो कार, एक स्कूटी और तीन बाइक है। मैंने एक बाइक के बारे में आपको नहीं बताया है, सर के वो काफ़ी ज़्यादा करीब है। सर के पास तीसरी बाइक कौन सी है आपको उसका नाम बताना है। इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा शेयर करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फोर व्हीलर चलाते तो सीट बेल्ट, टू व्हीलर चलाते तो हेलमेट जरूर पहने। Safety is number one priority. Signing off Raftaar 7811। जय हिंद, जय Bharat। Stay safe, stay connected.